हेलो दोस्तों, नमस्कार। Welcome to this amazing platform top ten classes. तो डियर स्टूडेंट, आज की Lecture में मोस्ट इंपॉर्टेंट हेडिंग लेके आए हैं आप लोगों के लिए। वो मोस्ट टॉपिक क्या रहने वाली है, कई बार बोर्ड में ये क्वेश्चन पूछा गया है और कई बच्चे ऐसे आते हैं, कई ऐसे हमारे प्यारे भाई बंधु आते हैं जो कि उसको करके नहीं आ पाते, क्योंकि उनको लगता है कि ये क्लास में तो पढ़ाया ही नहीं गया है, ये चैप्टर में था ही नहीं, ये क्वेश्चन कहाँ से पूछ लिया। तो प्यारे बच्चों, आप लोग के साथ ऐसा नहीं होने वाला है। वो आज की मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक क्या है, बिंदु आवेश के कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता या गॉस के नियम से कूलाम के नियम की व्याख्या, कूलाम के नियम का सत्यापन। आज हम लोग गॉस के नियम से कूलाम के नियम का सत्यापन कर लेंगे। सत्यापन करने से पहले जो डियर स्टूडेंट इस क्लास पे जुड़े होंगे वो एक बार इस क्लास को शेयर कर देंगे और चैनल पर नए आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। आइए क्लास को कंटिन्यू करते हैं, चलिए स्टार्ट करें। हमने क्या बना के रखा है, माना कोई बिंदु आवेश है जो कि Q है, माना कोई बिंदु आवेश एक Q है जो कि गोले के केंद्र O पर रखा है, गोले के केंद्र O पर स्थित है। O से R metre की दूरी पर एक बिंदु क्या लेते हैं, P लेते हैं। R metre की दूरी पर एक बिंदु P लेते हैं, उस पे विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करनी है। इस बिंदु P पर एक सूक्ष्म भाग हम लोग काट लेते हैं जिसका क्षेत्रफल क्या है, ds है, जिसकी दिशा बाहर की तरफ है, और इससे निकलने वाली जो विद्युत बल रेखा E है वो भी बाहर की ही तरफ निकलेगी, यानी E और ds के बीच का जो कोण था वो जीरो हो गया। क्या हो गया, जीरो हो गया। तो आइए लिखते हैं, माना कोई बिंदु आवेश Q है जो कि गोले के केंद्र, गोले के केंद्र O पर स्थित है, गोले के केंद्र, गोले के केंद्र O से आर मीटर की दूरी पर, आर मीटर की दूरी पर एक बिंदु P है, एक बिंदु P है जिस पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करनी है, ज्ञात करनी है। ठीक, अब हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले इस छोटे भाग से वैद्युत फ्लक्स निकालेंगे, फिर पूरे पृष्ठ से वैद्युत फ्लक्स निकालेंगे। तो लिखेंगे, क्या लिखेंगे, डीएस पृष्ठ से होकर गुजरने वाले वैद्युत फ्लक्स क्या हो जाएगा, छोटा सा भाग है तो छोटा सा वैद्युत फ्लक्स होगा, डी फाई बराबर E into D S into cos theta, और थीटा क्या है यहाँ जीरो है, तो कॉस जीरो अंश का मान एक हो जाएगा, तो डी फाई बराबर ई इंटू कितना हो जाएगा डी एस। ठीक, ये छोटे से भाग से वैद्युत फ्लक्स है। अब हम लोग क्या निकालेंगे, पूरे पृष्ठ से होकर गुजरने वाला, तो पूरे पृष्ठ से होकर गुजरने वाला वैद्युत फ्लक्स, होकर गुजरने वाला वैद्युत फ्लक्स। ठीक, वैद्युत फ्लक्स क्या मान लेते हैं, फाई बराबर वैद्युत फ्लक्स, यहाँ फाई ई बराबर इंटीग्रेशन ऑफ डी फाई, छोटे से वैद्युत फ्लक्स का समाकलन, इंटीग्रेशन ऑफ क्या हो जाएगा डी फाई। अब डी फाई का मान यहाँ रख देते हैं, तो डी फाई का मान क्या है, E into D S, E into कितना था डी एस, ध्यान से समझिएगा, ई इंटू डी एस। ठीक, ई का समाकलन नहीं होगा भैया, तो ई को क्या कर लेंगे बाहर, इंटीग्रेशन ऑफ डी एस। ठीक, ये आ गए फाई ई बराबर। अब आप जानते हैं जो ये डी एस होता है वो गोले का क्षेत्रफल होता है, जो कि फोर पाई आर स्क्वायर के बराबर होता है। तो यहाँ पर रख देंगे तो फाई ई बराबर क्या हो जाएगा, E into four pi R square, phi E बराबर four E four pi R square. समीकरण नंबर एक। अब क्या करेंगे भैया, गॉस के नियम से, गॉस के नियम से भैया गॉस का नियम क्या कहता है, फाई ई बराबर क्यू बटे एप्सिलॉन नॉट. समीकरण नंबर दो, समीकरण दो और एक से, समीकरण एक व दो से क्या कर सकते हैं, ये पक्ष बराबर है तो ये दोनों पक्ष भी बराबर होंगे। E into four pi R square बराबर क्या आ जाएगा, क्यू बटे एप्सिलॉन नॉट. ई का मान ज्ञात करना तो इनको इधर कर देंगे, ई बराबर वन बटे four pi epsilon naught Q बटे आर स्क्वायर. तो ये ई का मान आ गया। पर हम लोगों को क्या निकालना है, ई का मान नहीं निकालना है हमको, ई का तो ये मान आ गया, पर हमें गॉस के नियम से कूलाम के नियम की व्याख्या करना है, तो वो हम लोग व्याख्या कर लेते हैं। तो गॉस के नियम से कूलाम के नियम की व्याख्या, तो यहाँ लिखेंगे हम जानते हैं, हम जानते हैं विद्युत क्षेत्र में, विद्युत क्षेत्र में रखे, रखे आवेश पर, आवेश पर लगने वाला बल, लगने वाला बल क्या पढ़े थे, एफ बराबर Q naught into E, F बराबर क्यू नॉट इंटू ई। तो ई का मान रखने पर देखिए इधर दिखाई पड़ रहा है, यहाँ पर देखिएगा ई का मान यहाँ से हम लोग रख देंगे। चलिए रखते हैं, एफ बराबर क्या हो जाएगा, Q naught into E, E का मान कितना है, वन बटे four pi epsilon naught Q बटे आर इसका। इसको व्यवस्थित करते हैं तो यह बराबर क्या हो जाएगा, क्यू इंटू क्यू नॉट, ऐसे थोड़ा सा इसको आगे लिखते हैं, वन बटे four pi epsilon naught Q into Q naught upon R square. तो आप देख पा रहे होंगे कि जो ये आपका आया ये क्या है, यही तो कूलाम का नियम है। कूलाम का नियम क्या था, किन्हीं वो एफ बराबर वन बटे four pi epsilon naught Q one Q two upon R square था। यहाँ क्यू वन क्यू टू के स्थान पे कौन है, क्यू और क्यू नॉट है। तो भैया यही कूलाम का नियम है, यही कूलाम का क्या है, नियम है। ठीक, तो इस प्रकार आपका ये जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट हेडिंग था वो समाप्त हो जाता है। आप इसका एक स्क्रीनशॉट लीजिएगा, फिर हम ठीक स्क्रीनशॉट ले लिए। तो आज की इसी टॉपिक के साथ आपका एनसीईआरटी का जो पहला चैप्टर था वो पूर्ण रूप से कंप्लीट हो गए हैं। रह गए हैं न्यूमेरिकल पोर्शन, जो कि अगले वीडियो में आपको वो भी न्यूमेरिकल मिल जाएंगे। डियर स्टूडेंट, उम्मीद करते होंगे कि आपको फर्स्ट चैप्टर पूर्ण रूप से कंप्लीट हो चुका है। तो प्यारे बच्चों, डियर स्टूडेंट, जैसे ही एनसी आपके न्यूमेरिकल सॉल्व करा दिए जाते हैं वैसे ही आपके पहले चैप्टर का टेस्ट लिया जाएगा और उस पहले चैप्टर के टेस्ट में आप लोग ज़रूर शामिल होइएगा और अपना अनु-, आ, अपना स्कोर अंदाजिएगा कि आप उस टेस्ट में कितना मार्क कर पाए हैं और कितना पढ़े हैं। तो आई होप आज की वीडियो आप सभी को ज़रूर पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat। Thank you dear student.